बीजे पी को तो मुबारक कहना ही होगा क्योंकि हम शायद यह उमीद नहीं कर रहे थे हमें लग रहा था जो हम सुन रहे थे बाकी तो ग्राउंड पर क्या था वो तो दूसरी बात है लेकिन दोस्तों से साथियों से कम असकम हम यह सुन रहे थे कि 36 गड़ में तो कॉंग्रिस आराम से आगे है मधिया प्रदेश में भी वो जीत जाएंगे तेलिंगाना में तो उनकी कॉंफिडंस थी और यहां तक कह रहे थे कि राजिस्थान में भी वो आखिर में निकल आएंगे जब नतीजे सामने आए तो मासिवाई तलिंगाना के उनकी बाकी बातें जो हैं वो बेवुनियाद साबित हुई ना वो 36 गड़ बचा सके ना वो मधिया प्रदेश वापस जीत सके और ना वो राजिस्थान दुबारा जीत पाए मधिया प्रदेश में देखे न अब थोड़ी देर के लिए कमलनाथ जी चीफ मिनस्टर रहे लेकिन उसको छोड़के अब 20 साल तो हो गए यह पांचों टर्म शायद शुरू होने जा रहा है